नमस्कार स्वागत आप सभी का समधान इंडिया में लोकडाउन और वेस्विक महामारी से जहां पुरा दुनिया लग रहा है महाँ बेंगाबाद के अंचल अधिकारी लगातार अपनी सेवाइं दे रहे हैं चाहे किसी भी तरह की समस्या हो वो ततपर दिखाई देते हैं और हर वक्त सेवा में वेस्विक महामारी कोरोना के खिलाप जंग लड़ते हुए एक युद्धा की तरह नज़र आ रहे हैं तरह कर सकते हैं कि कुछ कुछ सिकायते आई हैं क्या सर अपने क्या कुछ प्राइल करने का मामला है तो हम लोगतार बनाए हुए हैं अपील भी कर रहे हैं लोगों को समझा भी रहे हैं लेकिन इधर कुछ दिनों से बैंक में भीड काफी बढ़ रही है बैंक में भीड बढ़ रही है उसको नियंतरन करने में थोड़ा हम लोग पूरी तरह से सफल नहीं हो रहे हैं इसके लिए हम सहीओ के पिल्ट करेंगे चाहेंगे कि लोग स्वेम इसको समझें चुकि अब और बिकट रूप में बिकराल रूप में करोना के सामने में बढ़ने लगा। तो जब तक आप स्वेम नहीं समझेंगे हम लोग प्रयास कर जाएंगे distant हम लोइब अपने आपमें अपने आप से आप लोग नहीं वेठी कर सकते हैं शुधार नहीं सकते हैं तो आप स्थिति में बड़ा बिकटी स्थिति हो जा रहे हैं कि क्या करें हम लोग जारकन में भी 13 कोरोना पॉजिटीफ पाए गया है उसमें से एक अध्यांत हो गया है बुजुर्ग एक है वो इनका द्यांत हो गया बोकारों के ते सर बैंक जो जितने वह मैं ही साथ बज़े आठ बज़े आकर बैंक के एक पर है और टोकन देकर जो पब्लिक आता टोकन देकर उसको दूर दूर जगहों पर बैठने के निजस्ट दें और माइकिंग सिस्टम से नाउंस करें कि को टोकन नंबर 1234 आवे तो आएंगे तो इससे सोचल डिस्टेंस क सकति योग भी कर रहें अंतीम जाते जाते सवाल है कि सवाल नहीं है आपका संदेश लेना चाहेंगे कि आंतीम अपील क्या करना चाहेंगे बिछवाद का नहीं बचाएंगे तो यह बहुत ही दुखद संदेश लेकर हम सबो के बीच में आएज़ बहुत बहुत सुक्रिया सर आपका तो बेंगाबाद सीयों है और इनका कहना है कि अपने घरों में रहें सुरची तरह सोशल डिस्टन का ख्याल रखें और बैंक की जो समस्या उसको लेकर भी इन्होंने निर्देश दिये हैं प्रशासन लगता निर्देश दे रही है कि आप जो है सोशल डिस्टेंस के लिए टोकन सिस्टम जारी करें और उसका भी आप पालन करें समधान इंडिया में आप बने रहें आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया कैमरा पर्सन में अंदर राज के साथ में विकास याद हूँ